नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi. मैं हूं आपके साथ अंकित सिंह। वक्त संसद डायरी का है। संसद भवन पर 2001 में हुए आतंकवादी हमले की 20वीं बरसी पर उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू तथा लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला की अगुवाई में सांसदों ने इस हमले में मारे गए लोगों को श्रद्धांजलि दी। संसद भवन परिसर में हुए एक आयोजन में नायडू और बिरला ने दिवंगत लोगों को पुष्पांजलि अर्पित की। हमले में जान गंवाने वालों की तस्वीरों पर पुष्पांजलि अर्पित करने वालों में राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, राज्यसभा में विपक्ष के नेता mallikarjun kharge, कांग्रेस नेता राहुल गांधी, केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी और प्रहलाद जोशी शामिल थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह पूर्व निर्धारित व्यस्तता की वजह से इस आयोजन में शामिल नहीं हो सके। अब हम आपको लोकसभा की कार्यवाही के बारे में बताते हैं। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई की परीक्षा में एक प्रश्न पत्र में आए गद्यांश को महिला विरोधी बताते हुए बोर्ड और शिक्षा मंत्रालय से इस प्रश्न पत्र को तत्काल वापस लेने और इस विषय पर माफी की मांग लोकसभा में की। सोनिया गांधी ने शून्यकाल में इस विषय को उठाते हुए कहा कि मैं सरकार का ध्यान गत 11 दिसंबर को सीबीएसई की 10वीं कक्षा की परीक्षा में एक प्रश्न पत्र में आए एक अप्रिय और प्रतिगामी सोच वाले अपठित गद्यांश को लेकर देश भर में उपजे आक्रोश की ओर दिलाना चाहती हूं। लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ट्विटर हैंडल कुछ समय के लिए हैक किए जाने का विषय सदन में उठाया और कहा कि सरकार को इसका जवाब देना चाहिए। चौधरी ने लोकसभा में शून्यकाल के दौरान यह विषय उठाया और यह सवाल भी किया कि जब प्रधानमंत्री का ट्विटर हैंडल ही सुरक्षित नहीं है तो फिर देश की सुरक्षा कैसे हो पाएगी। सरकार ने बताया कि वह देश में पर्यटन स्थलों एवं उससे जुड़े आधारभूत ढांचे के विकास कार्य को आगे बढ़ाने के लिए स्वदेश दर्शन योजना के दिशा निर्देशों में बदलाव करने जा रही है और इसके बाद स्वदेश दर्शन 2.0 योजना लाई जाएगी। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में कुल स्वीकृत पदों में से 5% या इकतालीस हजार एक सौ सतहत्तर पद खाली हैं। विपक्षी दलों ने लोकसभा में स्वापक औषधि एवं मनः प्रभावी पदार्थ संशोधन विधेयक के प्रावधानों का विरोध करते हुए सवाल किया कि इस कानून में 2014 में हुए संशोधन की त्रुटियों को दूर करने में 7 साल कैसे लग गए और इसे पूर्व प्रभाव से लागू करने से एक और खामी पैदा हो जाएगी जिसे अदालत में चुनौती दी जा सकेगी। निचले सदन में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने स्वापक औषधि और मनः प्रभावी पदार्थ संशोधन विधेयक 21 को चर्चा एवं पारित होने के लिए रखा था। केंद्र सरकार ने सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों में गर्म पका हुआ भोजन उपलब्ध कराने के लिए केंद्र प्रायोजित योजना प्रधानमंत्री पोषण शक्ति योजना को मंजूरी दी है, जिसे पहले स्कूलों में मध्याह्न भोजन के राष्ट्रीय कार्यक्रम के रूप में जाना जाता था। अब हम आपको राज्यसभा की कार्यवाही के बारे में बताते हैं। 12 सदस्यों का निलंबन रद्द करने की मांग पर अड़े विपक्षी सदस्यों के व्यवधान की वजह से सोमवार को भी राज्यसभा में कार्यवाही बाधित हुई। हंगामे की वजह से सदन में शून्यकाल और प्रश्नकाल दोनों ही नहीं हो पाया। राज्यसभा में सोमवार को विभिन्न दलों के सदस्यों ने देश की अदालतों, विशेषकर निचली अदालतों में लाखों मामलों का अंबार लगे होने पर गहरी चिंता जताते हुए सरकार से कहा कि इनके शीघ्र निस्तारण के लिए समुचित कदम उठाए जाने चाहिए ताकि लोगों को समय पर न्याय पाने का अधिकार सुनिश्चित हो सके।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।